हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे kpi green energy के बारे में। इनके अंदर जो है गजब का पोटेंशियल है, काफ़ी अपसाइड लग रही है मुझे। तो सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और सबसे पहले इसका जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उसी के ऊपर आपको मैं लेकर चलना चाहूँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि कंपनी सबसे पहले तो करती क्या है। तो गुजरात की कंपनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैं आसान भाषा में आपको समझाऊँ तो कंपनी जो है ज़्यादातर सोलर पावर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि kpi green energy जो है is the solar vertical of KP group and prominent Gujarat based solar power generating company. और इनकॉर्पोरेट दो हज़ार अठारह, दो हज़ार आठ में जो है इनकी जो है शुरुआत हुई थी और focus on providing solar power through different business verticals. The company develops, builds, owns, operates and maintains solar power plants through as an independent power plant. तो कंपनी जो है सोलर पावर खुद जनरेट भी करती है और जो उनके इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं उनको बेचती भी है दूसरे कंपनियों को। और करंट यहाँ पर इसकी कैपेसिटी अगर देखें तो 232 मेगावाट की है, सक्सेसफुली कमीशन है अभी कैपेसिटी। और ज़रा इसका टारगेट देखिए 2025 तक, यहाँ पर 2025 तक ये 1000 मेगावाट की अपनी कैपेसिटी को ये अपना टारगेट रखते हैं कि वहाँ तक उनको ले जाने की इसका ये एम्बिशन है, इसका लक्ष्य है। तो करंट कैपेसिटी है उससे 4 गुना 2025 तक, तो मतलब कि अब आप ये देख सकते, मान के चल सकते हैं कि तकरीबन तकरीबन 2 साल में। तो अगर ये अपने टारगेट के ऊपर सक्सेसफुल होते हैं तो ज़रा इसका शेयर का प्राइस कहाँ पर जा सकता है, मल्टीबैगर रिटर्न कितने दे सकता है, ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। क्योंकि और यहाँ पर देखें तो इसका जो क्यूमुलेटिव पावर इवैक्यूएशन कैपेसिटी है वो 805 है और 805 मेगावाट। और नीचे में अगर आपको यहाँ पर इसके ये प्रोजेक्ट्स है, इसके प्रोडक्ट्स के अगर मैं बात करूँ, जैसे कि यहाँ पर अगर आप टच करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कंपनी यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो इलेक्ट्रिसिटी सोलर पावर से है होती है जनरेट, वो ये बेचते हैं। एक तो ये पहली बात। दूसरी बात, अगर ये यहाँ पर राइट कॉर्नर पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो सोलर पावर से उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उनको भी ये बेचते हैं बनाकर। जो आप ये मानकर चल सकते हैं कि जो छोटे प्लांट्स होते हैं या फिर कुछ भी कम, कुछ प्राइवेट कंपनी को अगर वो बाय करने होते हैं तो वो भी ये लोग सर्विस अपनी प्रोवाइड करते हैं। और यहाँ पर देखें तो नीचे आगे और बताया जा रहा है, एक तो एक सेकेंड, ये सारे का सारा इसका बिजनेस एक्सपीरियंस है और इसकी कैपेसिटी अभी कितनी है और अभी प्रोग्रेस में कितनी है, ये आपको अगर नीचे थोड़े से जाएगा तो आपको दिखाई देगा। जी हाँ, यहाँ पर। और यहाँ पर देखें तो मुझे ये कंपनी काफ़ी अच्छी बढ़िया लगी क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 232 मेगावाट तो ऑलरेडी कैपेसिटी अभी है उनकी, और अभी वर्क इन प्रोग्रेस में अभी काम चालू है तो वो है 128 मेगावाट का, वो भी जल्दी ही पूरा होने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2025 में जैसे कि हमने पहले देखा एक हज़ार कैपेसिटी मेगावाट, एक हज़ार मेगावाट की कैपेसिटी बनाने का इसका लक्ष्य है। और इसका जो वर्क इन प्रोग्रेस अभी ये हाइब्रिड को अगर बात करें प्रोजेक्ट की तो वो भी 25 मेगावाट का भी, वो भी अगर देखें तो वर्क इन प्रोग्रेस है। मतलब कि तकरीबन तकरीबन डेढ़ सौ मेगावाट अगर देखें तो वर्क इन प्रोग्रेस है। अभी इसकी कैपेसिटी दो सौ बत्तीस के आसपास है। और ये इसके कुछ क्लाइंट्स है, उसकी भी लिस्ट बताई जा रही है। तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, आप चाहे तो उसको विजिट कर सकते हैं। और कंपनी का अगर देखें तो अभी रिसेंटली जो है इसने अपना ये अभी अभी की बात है, तेरह तारीख को, ये आप देख सकते हैं तेरह फरवरी को अभी अभी एक एक कॉन्ट्रैक्ट जो है उनको साइन किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और वो जो कॉन्ट्रैक्ट है तकरीबन तकरीबन यहाँ पर देखें तो सवा आठ मेगावाट और साढ़े छः मेगावाट के आसपास का है। ये सोलर पावर का ही है। और इसको आप देख सकते हैं कि ये इसके जो क्लाइंट्स हैं, टोटल पाँच क्लाइंट्स है, ये सारे के सारे उसके नाम है। और ये सारे की सारी कैपेसिटी जो है वो उनके उनके लिए कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने साइन किया है। हालांकि इसकी जो रकम कितनी उससे जनरेट होगी, रेवेन्यू कितना जनरेट होगी, उनको जो है बताया नहीं गया, लेकिन ये काफ़ी बढ़िया है क्योंकि साढ़े आठ मेगावाट कुछ छोटी नंबर्स नहीं है और साथ में साढ़े छः मेगावाट, जो साढ़े आठ मेगावाट है वो डायरेक्ट डीसी जो करंट होता है डीसी के ऊपर है और साढ़े छः जो है वो एसी के ऊपर है। तो दोनों ही अगर इसको देखें तो ये रिसेंटली साइन किया हुआ कॉन्ट्रैक्ट है। और यहाँ पर देखें तो अब इसके मार्केट कैप के ऊपर आ जाते हैं। कंपनी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन फिर भी अब आप देखें तो इसका मार्केट कैप अभी फ़िलहाल छोटा है, सिर्फ और सिर्फ पंद्रह सौ करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। तो इसके अंदर देखें तो एक मुझे ऐसा लग रहा है कि मल्टी बैगर होने का दम रखता है। अगर साल भर की मैं अभी मैं बात करूँ तो यहाँ से मुझे ऐसा लग रहा है कि ये डबल हो सकता है। और इसका जब आप प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो आप खुद वो भी समझ जाएंगे। यहाँ पर आप देखें तो इसका पी रेशियो अभी उन्नीस के आसपास, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉय बीस परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी तैंतीस परसेंट, काफ़ी बढ़िया। छोटी कंपनी के अंदर बीस percent return on capital employ, return on equity अगर देखें इक्विटी के ऊपर तैंतीस परसेंट के आसपास का मतलब कि ये है, तो काफ़ी बढ़िया है। बुक वैल्यू अगर देखें तो फिफ्टी थ्री रुपीज़, इस अभी इसका जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये के आसपास है, सॉरी दस रुपये ही है और फेस वैल्यू। और यहाँ पर देखें तो इसका जो हाई है फिफ्टी टू वीक हाई पाँच सौ दस रुपये है और जो लो है एक सौ इक्यासी रुपये। अभी अभी कंपनी ने इसकी अगर देखें तो बोनस भी इशू किया था, वो भी हम आगे देखेंगे। ये कंपनी के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स है। इसके अंदर मेन पॉइंट अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि कंपनी जो आगे आने वाले क्वार्टर के अंदर रिजल्ट उसके अच्छे हो सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात अगर इस पास्ट की बात करें तो इसका जो पिछले पाँच साल में इसका प्रॉफिट ग्रोथ ज़रा देखिए, चालीस परसेंट के सी ए जी आर से इसने जो है साल दर साल अपना प्रॉफिट को ग्रो किया है, काफ़ी बढ़िया बात है। और यहाँ पर देखें तो इसका नेगेटिव पॉइंट जो है कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि स्टॉक थोड़ा सा महंगा है, लेकिन अच्छे शेयर जो है हमेशा महंगे ही थोड़े से रहते हैं। बुक वैल्यू से आठ गुना अभी ट्रेड हो रहा है। और प्रमोटर ने हाँ एक चीज़ है कि फोर्टी नाइन परसेंट के आसपास जो अपनी शेयर होल्डिंग है वो प्लेज की हुई है। तो लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ही इसकी कंपनी की प्रॉफिट जनरेट ज़्यादा होगा तो ये शेयर अपने प्रमोटर्स जो है अपने गिरवी रखे जो शेयर है वो छुड़ा लेंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। थोड़ी सी ये यहाँ पर ये भी एक जानकारी दी गई है। और इसका पीयर कंपैरिजन अभी इंडिया के अंदर यहाँ पर बताया नहीं गया है, क्योंकि इसके जो लिस्टेड पीयर इसका जो बिजनेस है उनके अभी कंपैरिजन में कोई अभी लिस्टेड पीयर है नहीं। तो इनका अगर पी रेशियो देखें, हमने तो खुद देखा कि उन्नीस परसेंट के आसपास है रिटर्न और कैपिटल एम्प्लॉय बीस परसेंट, और दूसरे कोई लिस्टेड पीयर्स यहाँ पर नहीं दिखाए गए हैं।
और ये इसका क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट ज़रा देखिए, इस दिसंबर से उस दिसंबर के अगर रेवेन्यू की मैं बात करूँ तो 62 करोड़ से बढ़कर तीन गुना इसकी रेवेन्यू हुई है, तीन गुना साल दर साल। साथ ही साथ अगर आप देखें जून 2020 से अब तक देखें तो इसके अंदर एक आपको अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली। यहाँ पर जून 2020 में 17 करोड़ का रेवेन्यू था। अब इस ये क्वार्टरली रिजल्ट है, इस क्वार्टर में अगर देखें तो 180 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू 10 गुना बढ़ा है जून 2020 से अब तक। और नेट प्रॉफिट अगर मैं बात करूँ, जून 2020 में सिर्फ एक करोड़ के आसपास का लॉस था, वो आज अब अगर देखें तो पिछले इसी क्वार्टर में दिसंबर क्वार्टर में चौंतीस करोड़ का प्रॉफिट। अगर साल दर साल देखें तो तेरह करोड़ का पिछले साल प्रॉफिट था दिसंबर क्वार्टर में, इस साल देखें तो प्रॉफिट के अंदर भी अच्छी खासी बढ़त, ढाई गुना के आसपास प्रॉफिट बढ़ा है, तेरह करोड़ से चौंतीस करोड़। और अब साल दर साल इसका ज़रा आप रिजल्ट अगर देखें कि मार्च 2019 से अभी तक के इस साल के जो अनुमानित रिजल्ट है तो चौंतीस करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट किया था 2019 में, वो रेवेन्यू अगर आप इस साल देखें तो 536 करोड़ का आने की उम्मीद है। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर अगर देखें तो ग्रोथ देखने को मिल रही है। नेट प्रॉफिट अगर देखें तो नौ करोड़ से बढ़कर इस साल अट्ठासी करोड़ के आसपास, मतलब कि ये भी इसके अंदर जो है सिर्फ और सिर्फ 2019 से अब तक अगर मैं बात करूँ तो ये पाँच दस गुना इसका जो है नेट प्रॉफिट जो है इतना उछाल यहाँ पर आया है। और यहाँ पर अब इसकी बैलेंस शीट भी ज़रा देख लेते हैं। बोरोविंग मैं हमेशा देखता हूँ कर्जा के कंपनी के ऊपर कितना है, तो अगर साल दर साल देखें तो इसका कर्जा थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन ऐसी कंपनी जो कि अपनी कैपेसिटी लगातार एक्सपेंड कर रही है तो और सबसे बढ़िया बात है कि ये सोलर जो पावर के अंदर है, सरकार का भी फोकस उसके अंदर है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीन एनर्जी के ऊपर, जो विंड एनर्जी होती है उनसे ज़्यादा बढ़िया ये सोलर एनर्जी है, तो इसके ऊपर इसका फोकस है ज़्यादातर। तो ये का जो बात है बढ़िया है। अपनी कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए अगर ये कर्जा लेती है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये अपने कर्जे को वापस से रीपे करने में भी सक्षम रहेगी, ऐसा मुझे लग रहा है। और अभी इसका जो सितंबर तक का कर्जा जो है साढ़े पाँच सौ करोड़ के आसपास का है, तो कंफर्टेबल है, बहुत ज़्यादा भी नहीं, बहुत बहुत कम भी नहीं है। और अभी इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ज़रा देखिए, इसके अंदर भी मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ लगी। अभी इसका प्रमोटर होल्डिंग अगर देखें तो fifty four percent, fifty five percent के आसपास है। पब्लिक शेयर होल्डिंग अगर देखें तो बयालीस परसेंट, एफ I S की देखें तो ढाई परसेंट के आसपास की। लेकिन अगर आप सितंबर 2019 के क्वार्टर से आप शुरुआत करेंगे, प्रमोटर की ज़रा होल्डिंग देखिए साढ़े इक्यावन परसेंट थी, तब से लेकर अब तक प्रमोटर इसके अंदर, एफ I S नहीं, प्रमोटर इसके अंदर लगातार थोड़ी थोड़ी बाइंग कर रहे हैं। आप खुद देख सकते हैं यहाँ पर आप हर क्वार्टर के अंदर थोड़ी छोटी छोटी यहाँ पर खरीदारी होती हुई दिख रही है। और फाइनली इस दिसंबर क्वार्टर के ऊपर भी इसने जो है खरीदारी की थी। और ये जनवरी 2021, 2023 की ये जनवरी का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी यहाँ पर बताया गया है। और इसके अंदर देखें तो अभी फिलहाल तो इसके अंदर कुछ चेंज नहीं है दिसंबर और जनवरी में, लेकिन जनवरी क्वार्टर का भी क्वार्टर नहीं, लेकिन जनवरी महीने का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी यहाँ पर दिखाया गया है। और यहाँ पर देखें तो एफ I S ने भी अगर देखें तो यहाँ से इसने इसके अंदर एक खरीदारी की मार्च 2022 से, और वो अभी फिलहाल देखें तो ढाई परसेंट के आसपास की होल्डिंग रखते हैं। और पब्लिक शेयर होल्डिंग जो है वो कम हुई है, वो मुझे काफ़ी बढ़िया लग रहा है, क्योंकि पब्लिक के पास जितना कम माल होता है, बड़े प्लेयर्स के पास माल ज़्यादा होता है, तो उस ऐसे शेयर के अंदर तेज़ी आने की उम्मीद ज़्यादा रहती है। और ये इसके अभी अभी देखें तो पिछले महीने में अठारह तारीख और एक, एक अठारह जनवरी को पिछले महीने ही एक बोनस इशू किया था, एक शेयर के सामने एक शेयर का बोनस इशू किया था, ये काफ़ी बढ़िया बात रही। और अब इसके जो है चार्ट के ऊपर चर्चा कर लेते हैं।
तो सबसे पहले तो इसके टेक्निकल चार्ट के ऊपर ये डेली चार्ट हमने लगाया है, इसके जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ पर है वही हम जानने की कोशिश करेंगे। तो अगर शॉर्ट टर्म की मैं बात करूँ, अभी इसका प्राइस जो है चार सौ चालीस रुपये के आसपास है। आज इसके अंदर थोड़ी सी गिरावट रही, तो इसके अंदर आप ये कंसिडर कर सकते हैं कि फ़िलहाल इसका जो ये इक्कीस दिनों के मूविंग एवरेज से भाव जो है नीचे लुढ़क कर आ रहा है। अब जब तक इसके इक्कीस दिनों के मूविंग एवरेज जो कि चार सौ पचपन रुपये है और ये हर दिन चेंज होता रहता है, जब तक ये उससे ऊपर निकल कर नहीं निकलता, वो भी अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ, वो वहाँ पर टिकता नहीं है, तब तक इसके अंदर कोई फ्रेश तेज़ी फिलहाल नहीं आ सकती है, ये रेंज बाउंड रह सकता है। और इसके अंदर देखें तो सबसे पहला इसका अगर आप सपोर्ट देखें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये चार सौ पंद्रह रुपये के आसपास रह सकता है। उसके बाद देखें तो चार सौ रुपये के आसपास, और उसके बाद देखें तो तीसरा सपोर्ट, ये तीनों आप नोट कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज जो कि थ्री एटी थ्री रुपीज़ के आसपास है, तो ये आप तीन सौ पचासी के आसपास का आप सपोर्ट मानकर चल सकते हैं। ये तीनों एक सपोर्ट है इसके लिए। और ये मैंने थोड़ा सा इसका वीकली चार्ट भी लगाया है। इसके अंदर आप देखें तो ज़रा प्राइस ने कितना अच्छा, यहाँ पर अगर आप देखें तो दो हज़ार इक्कीस की मैं बात करूँ तो ये शेयर तकरीबन तकरीबन सौ रुपये से भी नीचे था, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ से इसने एक मैसिव रनअप दिया है, काफ़ी बढ़िया एक मल्टीबैगर रिटर्न दिए हैं। इसका प्राइस जो है पहले ये डबल प्राइस हुआ करता था जब इसने बोनस इशू नहीं किया था, तब की मैं बात कर रहा हूँ। और अब एक ये बोनस दिया है तो भाव अभी आधा हो गया है और शेयर के एक के शेयर के दो शेयर हो गए होंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऊपर में ये जो मार्क किया हुआ है ये इसका एक रेजिस्टेंट एरिया है। और यहाँ पर मैंने ये जो टिक मार्क किया हुआ है ये हमने पहले ही आपको बताया कि यहाँ पर देखें तो एक ये रेजिस्टेंट सॉरी ये थोड़ा सा सपोर्ट एक लेवल है। अगर इस ट्रेंड लाइन को ये ब्रेक करता है तो छोटा सा इसके अंदर थोड़ी देर के लिए इसके अंदर हो सकता है कि थोड़ा सा करेक्शन आए, और अगर इसकी ट्रेंड लाइन को अगर ये ब्रेक करे तो और ये नीचे में यहाँ पर इसी लेवल के आसपास आ सकता है। और वो कहाँ पर आ सकता है तो उसके हिसाब से अगर देखें तो ये मैंने मंथली चार्ट लगाया। यहाँ पर आप देखें तो हालांकि ये बहुत पुरानी लिस्टिंग नहीं है, और यहाँ पर ये जो एक, एक अगर देखें तो मल्टीपल टाइम यहाँ पर एक इसने सपोर्ट लिया था और वो लेवल जो है तीन सौ चाल तीन सौ चालीस रुपये के आसपास है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अगर बाई चांस ये चार सौ दस या चार सौ रुपये को तोड़ता है विथ हैवी वॉल्यूम, और अगर बाई चांस मार्केट के अंदर ज़्यादा करेक्शन आता है तब की बात हो रही है, फिलहाल अभी ऐसे कुछ चांसेस है नहीं, तो ये तीन सौ चालीस रुपये के आसपास इसको एक अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। और यहाँ पर आप देखें तो फिर से मैंने ये इसका डेली चार्ट लगाया है, तो आप इसको आप अपने हिसाब से कंसोल जो है आप अपनी रिसर्च के ऊपर, अपनी वॉच लिस्ट के ऊपर आप इसको डाल सकते हैं। सारे के सारे सपोर्ट्स जो है उनको आप कंसीडर कर सकते हैं। और इसका जो फिफ्टी टू वीक हाई है पाँच सौ दस रुपये के आसपास, ये सबसे पहला इसका जो है रेजिस्टेंट बन सकता है। और इसका अगर देखें तो ई पी एस और आगे आने वाली जो ग्रोथ है उस हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले एक साल के अंदर ये पचास फिफ्टी से हंड्रेड परसेंट के रिटर्न दे सकता है आने वाले साल के अंदर। और हो सकता है कि छः सौ, सात सौ या फिर हज़ार तक भी ये जा सकता है एक साल से दो साल के अंदर अंदर, ऐसा मुझे लग रहा है। तो इसको आप अपनी वॉच लिस्ट में डाल सकते हैं। आपके कुछ सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप जो भी रिसर्च करें, ये मैं हमेशा एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड लें उससे पहले आप अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह लें, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेजोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऐसे ही वीडियोज़ के लिए सब्सक्राइब कर लें। Thank you.